Okay, so welcome, welcome, welcome back, welcome back. Uh, uh, Sunita D'Souza, God bless you. और, uh, जीजू भूल गया क्या? हम माइकल का दोस्त नहीं भूला है, I am really sorry, नाम से थोड़ा सा रियली सॉरी, लेकिन गॉड ब्लेस यू। आप लोग सबको बहुत बहुत, uh, uh, शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग और भी शेयर करें और लोगों तक पहुंचाएं और लोग भी ज्वाइन कर, ज्वाइन करें। सो आज बहुत ही इम्पोर्टेंट बात करने जा रहा हूं मैं प्रभु, अ, प्रभु का वचन से। जस्ट, अ, कुछ चीज़ है जो स्पिरिट में जो बंद है उसको मैं अनलॉक करना चाहता हूं। तो क्या चीज़ है जो हमारा स्पिरिट को अनलॉक कर, अनलॉक करता है, या, अ, अ, क्या चीज़ है जो हमको बांधा हुआ है, क्या चीज़ है जो परमेश्वर से हमको रिजल्ट लाने में मदद करेगा, और क्या चीज़ है जो हम परमेश्वर के सामने जा सकेगा। जब हालांकि, आ, हालांकि आज बहुत सारा, आ, there are many many cultures, the human made cultures है ना, जो इंसान ने बनाया हुआ कल्चर्स है, और ऐसा नियम है, ऐसी बातें हैं जो आ, जो लोग आपको नुस्खा देंगे कि ऐसा करने से आपको परमेश्वर के पास पहुंचने में ज़्यादा आसान होगा, परमेश्वर आपको आशीष करेगा, आप ये करेगा तो आप परमेश्वर, आ, अच्छा करेगा, आ, आ, ये करने से, आ, तो बहुत लोग आज कंफ्यूजन में है, उनका स्पिरिचुअल लाइफ, उसका जो आत्मिक जीवन है वो बैलेंस नहीं है परमेश्वर के प्रियो। तो आज इन्हीं बातों को लेकर के आप सीखेंगे। सीखने से पहले आइए हम अपने आंखों को बंद करें, जितना भी है अपने हाथ को बढ़ाएं। मैं प्रार्थना करना चाहूँगा छोटा सा। चलिए हम लोग सब प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान प्यारे पिता परमेश्वर यहोवा, तेरा धन्यवाद। मैं नहीं बल्कि तू है परमेश्वर जो अपने आत्मा से अगुवाई करता है और मदद करता है। प्रभु तेरा अनुग्रह और तेरी कृपा से हमें घेरा है प्रभु, तेरा कृपा तेरी दया है। और प्रभु तू अगर हमसे बात नहीं करेगा तो हम कुछ नहीं है परमेश्वर। अगर तू हमसे बात नहीं कहेगा तो तेरे लोग कैसे समझेंगे परमेश्वर पिता। हालेलुया। पिता मैं इस वक्त अपने आप को नम्र करता हूँ और अपनी जुबान को, अपने, अपने लैंग्वेज को, अपने, अपने सब चीज़ प्रभु, अपने ज्ञान बुद्धि को मैं तेरे हाथों में सौंपता हूँ। मैं अपनी ज्ञान बुद्धि से नहीं, तेरी ज्ञान बुद्धि से अगुवाई हो सकूं परमेश्वर पिता। मैं तेरा कोटि कोटि धन्यवाद करता हूँ और जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं परमेश्वर पिता, उनको आशीष कर प्रभु, जो समझने की शक्ति दे, प्रकाश की आत्मा दे प्रभु, यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन। सब लोग amen, amen. Keep sharing this message brother Talam, doctor Talamhar Nilam, God bless you and welcome to our live service. So uh, this is the evening that God, God made for us, and we have to be rejoiced in this evening. Why? Because God is giving us something, and God is, uh, doing something in our life, in our nation, in our, in our country, in our, uh, villages. Okay, so.
Jimran God bless you, Jimran God bless you, join करने के लिए गॉड ब्लेस यू, शेयर करते रहिए। तो व्हाट, व्हाट, व्हाट क्या चीज़ है जो, uh, हमको परमेश्वर के करीब लेके जाते हैं? क्या लोग बता रहा है और जो किताबें हैं जो आपको बाजारों में मिलता है, ये करने से वहाँ जाएगा, ये करने से ऐसा होगा, ये करने से आपको प्रभु से आशीष मिलेगा, ये करने है ना, हाँ, हाँ, इस तरह का काम करेगा, ये तमाम नुस्खा है आपके लिए। आप हजारों लोग प्रचार करते हैं कि अलग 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 आपको तरीका बताते हैं परमेश्वर के नज़दीक जाने का, परमेश्वर के, परमेश्वर से ब्लेसिंग्स लेने का। लेकिन सच में क्या है, असल में क्या है, मैं आपसे बात करूंगा। कोई मुझे कमेंट्स करके बताइए कि सा-, आवाज़ कैसा है, क्योंकि विश्वास सुनने से और सुनते रहने से आता है प्रियो। इसीलिए अगर आवाज़ क्लियर नहीं होगा तो मज़ा नहीं आएगा, इसलिए आप लोग कमेंट्स करके बताइए कि आवाज़ कैसा है। आ, क्लियर। अजीत, अजीत, अजीत मेरे प्यारे बेटे, परमेश्वर आपको भी बहुत आशीष करे। तो please pray for my wife Mrs Geeta Nalam for aim success. Surely we, we are going to pray for Geeta Nalam. आ, ये सर्विस के लास्ट में हम लोग, आ, प्रार्थना करेंगे और याद दिलाना गीता, गीता नालम के लिए हम लोग प्रार्थना करेंगे। और सबने कहा आवाज़ क्लियर है, क्लियर है और बहुत क्लियर है, क्लियर है या बहुत क्लियर है। आप लोग प्लीज़ नंबर दीजिए ताकि हंड्रेड परसेंट क्लियर बोला। Roman Phukan Roman, God bless you. Ratna Gurung, God bless you. तो, आ, देखिए, आ, परमेश्वर का वचन का कन्फेशन कर रहा है। अगर आप परमेश्वर का वचन को कन्फेशन कर रहा है, if you are confessing the word of God and, and nothing is happening, that means something wrong or something, uh, meaning, uh, uh, you are disconnecting in the spiritual realm. Okay, जब आप कन्फेशन कर रहा है, परमेश्वर का वचन को कोट कर रहा है, बोल रहा है, जेनेसिस का किताब को, ए, ए, मैं, आ, और क्या था ये भजन संहिता 23, Psalm chapter 23, Joel chapter 28, Matthew 7:7, Philippians chapter 4 verse 19, आप कोट कर रहा है और आप बोल रहा है और आपको मैनिफेस्टेशन नहीं हो रहा है, उन, उन चीजों का हम प्रकटीकरण नहीं हो रहा है, आपको रिजल्ट दिखाई नहीं दे रहा है। इसका मतलब है कि आप स्पिरिचुअल डिस्कनेक्ट है प्रियो परमेश्वर के लोगों। कहीं ना कहीं आपका माइंड काम कर रहा है, कहीं ना कहीं आपका शरीर काम कर रहा है, कहीं ना कहीं आपका सोच काम कर रहा है। परमेश्वर का वचन शाली है क्योंकि परमेश्वर का वचन महान है, अद्भुत है और यीशु खुद गवाही देता है कि यीशु का वचन जिंदा है और वो क्या बोलता है, आत्मा है और वो जीवन देता है। बोला hallelujah, praise the Lord, glory to God, praise शाटले गोब्रा लांडे। Victor, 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 God bless you. Victor and bless you.
Chapriyan Jituja, God bless you. Ah, many. Benedict Ganlari, God bless you. Uncle, God bless you. Pankaj Singh Bhatta, God bless you. God bless you and thank you so much for joining. So listen carefully by the Holyspirit, by the Spirit, your spirit, okay? By the helping of the Spirit, Spirit of God. So when we, when we, uh, uh, attention and when we, uh, क्या बोलते हैं उसको, humbly receive the word of God, word of God have a power to change our life and change our thoughts and change our, uh, क्या बोलते हैं, हमारा दृष्टि को बदल सकता है, हमारा सोच को बदल सकता है परमेश्वर का वचन, क्योंकि परमेश्वर का वचन सामर्थ्य है। फिर भी लोग अगर परमेश्वर का वचन को कन्फेशन करके, कोट करके, बोल के अगर मैनिफेस्टेशन नहीं हो रहा है, अगर कुछ नहीं हो रहा है आपके जीवन में, तो मैं आज बताना चाहता हूं कि कहीं ना कहीं आप स्पिरिचुअल रोम में, स्पिरिट में डिस्कनेक्टेड है आप परमेश्वर। तो many people they are, they have a relation. Christianity is relationship, सुना होगा आप लोगों ने ना। तो मैं आज आपको, अ, एक बात बताना चाहता हूँ। कुछ देर पहले मैं और मेरा वाइफ, हम लोग दोनों इस तरह में लेटे लेटे आ, प्रार्थना कर रहा था और हम, हम वचन पढ़ रहा था, वचन का डिस्कस कर रहा था। तो मैं, अ, हमको परमेश्वर ने एक बात दिया रिलेशनशिप के बारे में। तो बहुत पास्टर्स लोग, बहुत चर्चेस लोग बोल रहे हैं, इवन मैंने भी बोला होगा कि uh, about all those thing, but Christianity it's about relationship. तो मैं बता रहा हूँ, मेरा वाइफ और हम दोनों का पति पत्नी का रिलेशन, संदीप का और मेरा रिलेशन है ना मामा भांजा का है, ओके। तो, अ, बहुत लोग, अ, जैसे कि यहाँ पे आनंद है, आनंद मेरा बेटा है, अ, कवनेंट मेरा आत्मिक बेटा है। हम लोग दोनों का रिश्ता जो है क्या है, बाप बेटा का रिश्ता है, बाप बेटा का रिश्ता है। तो मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि रिलेशन इनकम्प्लीट है फेलोशिप के बिना। ये लिख के रखना है, मेरा कोट्स में आप लोग जरूर लिख देना कल, कल ही, और, अम, और, और, और आप लोग भी लिख के, relationship is nothing without fellowship. मेरा और अन-, मेरा और आनंद, हम दोनों बाप बेटा है, हमारा रिलेशन है, ये हमारा रिलेशन है। अगर हम लोग दोनों का फेलोशिप नहीं है, हम लोग दोनों का फेलोशिप मीनिंग, देखिए रिलेशन ये रिलेट करता है, रिलेट करता है मतलब एक कनेक्शन है। लेकिन फेलोशिप जो है ना, हम लोग दोनों को ना माने दोस्त बनाता है, बातचीत करता है। फेलोशिप जो है ना बात करता है, इसी तरह से जानते हैं। हालेलुया। तो बहुत लोग परमेश्वर के साथ में रिलेशन है लेकिन फेलोशिप नहीं है प्रियो। आमीन। Somebody type amen and fire. So आप, आपका सोच को बदलने वाला है परमेश्वर, आपका प्रार्थना को बदलने वाला है परमेश्वर। Hallelujah. So I am, I am unlocking something in the realm of the spirit. Spiritual realm में मैं कुछ चीज को अनलॉक करना चाहता हूं कि लोगों को किस चीज से रुकावट हो रहा है। मैं एकदम गहराई में जाना चाहता हूं। ओके, तो परमेश्वर के लोगों पर, sister Ivy, God bless you.
God bless you everyone. God bless you. Please type fire, type amen. If you, if you like, then give me thumbs up, thumbs up in YouTube, thumbs up Facebook page. You are doing very good. Listen carefully. Listen very carefully. Hallelujah. Listen very carefully. Uh, uh, मैं फिर से बोल रहा हूँ, relationship is nothing without fellowship. आप हस्बैंड और वाइफ का रिलेशन है, क्या आपका रिलेशन में क्या है? मेरा वाइफ है, मेरा हस्बैंड है, मेरा बेटा है, मेरा बेटी है, मेरा मामा है, मेरा चाचा है, लेकिन आप लोगों का फेलोशिप नहीं है तो कोई रिजल्ट नहीं होगा। तो many people they are claiming the word of God, they are quoting the word of God. परमेश्वर का वचन को उन लोग बोल रहा है, परमेश्वर का वचन को प्रोक्लेम कर रहा है, डिग्री कर रहा है, डिक्लेयर कर रहा है, लेकिन उन लोगों को मैनिफेस्टेशन नहीं दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि उन लोगों का स्पिरिचुअल रूम में कुछ तो डिस्कनेक्ट है, कुछ तो डिस्कनेक्ट है और कुछ कनेक्ट है। कनेक्ट क्या है ये आप तय कीजिए, लेकिन डिस्कनेक्ट क्या है मैं आपको बता रहा हूं कि परमेश्वर के लोगों, परमेश्वर के लोगों, आपका रिलेशनशिप परमेश्वर के साथ है, कोई कमी नहीं है, कोई कमी नहीं है। लेकिन मैं आज आप लोगों से पूछना चाहता हूं, क्या आपका फेलोशिप परमेश्वर के साथ बराबर है? क्या आज सुबह मैं आपको पूछ रहा हूं, क्या आज सुबह आपने परमेश्वर के साथ बातचीत किया? तो बातचीत किया आपने, फेलोशिप किया, तो परमेश्वर ने आपसे क्या कहा और आपने परमेश्वर से क्या करने के लिए कहा और क्या कहा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं बोलूं, अगर परमेश्वर के आजकल, आजकल, आ, Hey, I just wanted to take you the book of Matthew chapter number 6 verse number 7. Why I don't know, but, uh, let's read, let's read. Ma-, Matthew chapter number 6 verse number 7. आइए हम पढ़ें। और keep sharing this message to somebody because somebody need this and somebody is waiting for your, uh, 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 share. Please share, share, share. Do share, do share, do share. अगर आपने शेयर कर चुका है तो प्लीज आई आप डन बोल के लिखे। यूट्यूब फायर है, यूट्यूब फायर, यूट्यूब पूरा फायर है। Hallelujah, wonderful, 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 glory to Jesus. Ah, Facebook even doing very good. Praise the Lord, hallelujah. So listen,
प्रार्थना करते समय अन्य जातियों की नाई बकबक न करो।
ए, इसका मतलब है कि प्रार्थना का, प्रार्थना बकबक भी होता है। मतलब प्रार्थना करते समय में, गो टू द इंग्लिश, प्रार्थना करते समय में तुम क्या करो, अन्य जाति के समान बक बक मत करो। मतलब आगे क्या बोल रहा है,
And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do.
क्या repetition?
Vain, uh, repetitions.
ए, क्लियरली बोलिए क्या है?
Vain repetition, vain repetition.
When Repetition, repeat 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 repeat. When you repeat something, repeat है ना, रिपीटेशन ना, रिपीटेशन करते रहना को परमेश्वर का वचन में लिखा हुआ बकबक वाला प्रार्थना, बकवास वाला प्रार्थना है। इसका मतलब है जब आप परमेश्वर के साथ फेलोशिप करते हैं तो आप बकवास करते हैं और परमेश्वर नहीं सुनता है, क्योंकि मैं, मेरे सामने भी कोई रिपीटली, रिपीटली आकर के कोई बकबक करते रहेगा, हम ही नहीं सुनने के लिए रेडी है। आपका रिलेशन तगड़ा है लेकिन फेलोशिप तगड़ा नहीं हो रहा है। अगर फेलोशिप करने के लिए कोशिश भी कर रहा है तो आपका फेलोशिप का मतलब है talking each other, talking each other, उन दोनों को देखना, उसको टच करना, फील करना, उन दो-, दोनों बात करना। ये लैंग्वेज है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वा-, आवाज जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, बातें जो है ना स्पिरिचुअल है, language is spiritual. Amen. So listen carefully. आ, अगर ये वा-, आवाज बहुत इंपॉर्टेंट है तो, अम, गूंगा लोगों के पास तो वो भी नहीं है, हे बॉडी लैंग्वेज है उनके पास, लैंग्वेज तो है ना कम से कम। आपका भाषा हिंदी जो मैं बोल रहा हूं ना, अमेरिका में जाके हिंदी बोलेगा उन लोगों को समझ में नहीं आएगा, जापान में जाके मैं हिंदी बोलूंगा समझ में नहीं आएगा, जापानीज यहाँ आके बोलेंगे आपको समझ में नहीं आएगा। लेकिन पूरा दुनिया में एक कॉमन लैंग्वेज है, वो बॉडी लैंग्वेज। सब लोग खाना खाते हैं, जापान में जाकर के करने से उन लोग बोलेगा वो लोग। आमीन, हालेलुया। तो कॉमन लैंग्वेज है जिससे हम लोग क्या कर सकता है, परमेश्वर के साथ इंटरैक्ट कर सकता है। तो आपका बॉडी लैंग्वेज और आपका अंदर का लैंग्वेज नहीं मिल रहा है। आप परमेश्वर को बार बार रिपीटली रिपीटली बात कर, प्रार्थना कर रहे हैं। बकवास माने ढोंगी के समान आप प्रार्थना कर रहे हैं। ओ बरा शखाला बरा खाला जे, आप परमेश्वर आनंद मेरे पास आकर के पापा उ रखा भला, आप हमको लड़ाई करने आया ना बात करने आया भैया? मुझे ये समझ में नहीं आता है। फायर इंपॉर्टेंट है, जि-, जिस तरह से हम लोग प्रार्थना करते हैं इंपॉर्टेंट है। प्रेयर्स मीटिंग में कभी-कभी कहाँ कहाँ दुष्ट आत्मा मीनिंग एक आग होता है, वो जरूरी है। लेकिन when we meet privately somebody, कोई कोई तो और अमेरिकन बेवकूफ लोग बारा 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 बारा, God says, uh, uh, thou said, what thou said? When we meet privately God, when we fellowship with God, we have a beautiful language. Humble प्रार्थना जो ना नम्रता को दर्शाता है। नील डाउन होकर के तेरा, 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 तेरा अनुग्रह है, तेरा दया है प्रभु, जो जिससे मैं कर पा रहा हूँ। आप मिनिस्ट्री में गया, आप वहाँ पे क्रूसेड में गया, कॉन्फ्रेंस में गया, आपको फायर हुआ है, दैट्स ओके, चलता है। इवन I am church में मैं भी चिल्लाता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि हम चिल्लाने से ही परमेश्वर सुनता है, नहीं, परमेश्वर आपका चिल्लाना नहीं सुनता होगा कभी-कभी जितना जोर से चिल्लाने से भी, लेकिन कभी-कभी परमेश्वर आपका अंदर का बात को भी समझ जाता है। तो your words and your spirit it's not connecting each other. ध्यान से सुनिए, जब आप प्रार्थना करता है, आप वर्ड्स को बोलता है, तो मतलब है, हिंदी में फिर एक बार पढ़िए,
प्रार्थना करते समय अन्य जातियों की नाई बक बक न करो, क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोल, बोलने से उनकी सुनी जाएगी।
बहुत बोलने से उसकी सुनिए। आप जब मुख से बोलता है ना, आपका स्पिरिट कनेक्ट नहीं होता, लेकिन जब आप स्पिरिट में कनेक्ट होता है ना, स्पिरिट आप कनेक्ट होता है ना, आपको मुख से कभी-कभी बोलने की जरूरत भी नहीं होता है। यीशु मसीह ने खराब इंसल्ट किया कोई जगह में, हम दिखाएगा, लेकिन ध्यान से सुनिए, मैं फिर से क्या बोल रहा हूँ। तो परमेश्वर के साथ जब आप फेलोशिप करते हैं, तो फेलोशिप जो है इंटरेक्ट करते हैं, मीनिंग एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, या आप परमेश्वर को कुछ बात बोलने जाते हैं या परमेश्वर से कुछ सुनने के लिए जाते हैं, तो पूरा जान के जाइए कि आज मैं एक अपना पिता से बात करने जा रहा हूं। आपको इमेजिनेशन नहीं करना है परमेश्वर के लोगों, इमेज नहीं करना है। हाँ, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, ओ रबा बाबा बाबा, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। <laughs> लोगों को लगता है कि ऐसा करने से उसका परमेश्वर सुनेगा, उसका परमेश्वर को इमोशन होगा। ए, God doesn't move like this. ऐसे ऐसे से परमेश्वर कभी मूव नहीं होता है। मैं प्रार्थना करता हूं हमेशा, परमेश्वर मुझे ज्ञान दो, मेरे आंखों को ज्योतिर्मय करो, खोल दो कि मैं उन बातों को देख सकूं जो बातें आपको खुश करता है प्रभु। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो ध्यान से सुनिए, आप जब प्रार्थना करता है, लंबा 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 प्रार्थना करता है, हम बताएगा स्पिरिट में प्रार्थना नहीं करता है, मीनिंग आप स्पिरिट से कनेक्शन हो ही नहीं, होता ही नहीं है। सिंपल, आ, आ, सिंपल मैं आपको अगर समझाऊं तो आ, आ, John chapter number 11 verse number 41 है क्या मेरा ख्याल से। चलिए, John chapter number 11 verse 1, John chapter number 11 verse 41, please quickly
तब उन्होंने उस पत्थर को हटाया।
English में पढ़िए तो।
Then they took away the stone from the place where the dead man was laying.
hmm
And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank you that you have heard me.
हम्म
And I know that you always hear me, but because of the people who are standing by, I said this, that, that they may believe that you sent me.
A ए, <laughs> समझ में आया? नहीं आया, मिस कर दिया, चला गया इधर। लास्ट वाला भाग को फिर से पढ़िए एक बार।
And I know that you always hear me,
I know you always hear me. मैं जानता हूँ कि तू मेरा हमेशा सुनता है, फिर भी मैं
but because of the people
because of the people, uh because of the people I am pronoun, हम मुंह से वर्ड से बोल रहा है। देखो
who are standing by, I said this, that they may believe that you sent me.
ए, ए, लोग विश्वास करें, लोगों को पता चले, इसीलिए हम जोर जोर से चिल्ला करके प्रार्थना कर रहे हैं। ए, लोगों को, लोगों के लिए परमेश्वर का वचन का डेमोन्स्ट्रेशन करने के लिए लोगों के बीच में कभी-कभी जोर से हम लोग प्रचार करते हैं, जोर से हम लोग प्रार्थना करते हैं। लेकिन पर्सनली मेरा परमेश्वर को हम जानता है कि वो जानता है। बहुत लोग प्रार्थना मुंह से करते हैं, स्पिरिट से नहीं करते। तो बाइबल में स्पिरिट से प्रार्थना करने के लिए यीशु मसीह जानता है कि वो लाजरस प्रार्थना सुन चुका है, वो जिंदा हो चुका है, आ जाओ बोलने से आ जाना था, लेकिन यीशु को चिल्ला के बोलना पड़ा। कैसे? क्यों? लोगों के लिए। इसका मतलब है गॉड हियर्स, जो परमेश्वर सुनता है वो आपका वर्ड्स नहीं है। <laughs> Prayer is, uh, prayer is not what you think or what you, uh, say. Why? Because God doesn't hear your words. God hears your faith. परमेश्वर आपके प्रार्थनाओं का उत्तर नहीं देता, ये लिखिए। परमेश्वर आपका प्रार्थनाओं का उत्तर नहीं देता है, परमेश्वर आपका विश्वास का उत्तर देता है। Hallelujah, hallelujah. If you like please type fire. Amen, amen. हाँ, जिंदा है आप लोग? हम फॉर्मेलिटीज कर रहे हैं जैसे करके बैठा हुआ इधर। I am preaching यार। Praise the Lord, glory to Jesus, hallelujah, hallelujah. आपका प्रार्थना नहीं है जो उत्तर लाता है, परमेश्वर सुनता है। सॉरी, परमेश्वर आपका प्रार्थनाओं का जवाब नहीं देता है, परमेश्वर आपका विश्वास का जवाब देता है।
Praise the Lord. तो परमेश्वर विश्वास जो है इधर से नहीं, विश्वास स्पिरिचुअल है, वो स्पिरिट है। जब आप परमेश्वर से कुछ मांगते हैं, जब आप परमे-, परमेश्वर को वचन को बोलते हैं, आपको आत्मा से बोलना होगा, आपको स्पिरिट से बोलना होगा, तब आपको मैनिफेस्टेशन दिखाई देगा। आपका स्पिरिट कहीं और, और आपका वर्डिंग्स कहीं और, और आपका सोच कहीं और, आपको परमेश्वर का वचन का मैनिफेस्टेशन नहीं दिखाई देगा। परमेश्वर ने कहा उजाला हो, उजाला हो गया। आदम ने प्रोफेसी किया, अब ये क्या, ये नर में से जन्मी है, ये मेरा है, और ये लड़का लोग माँ बाप का घर को छोड़ के लड़की के साथ बना रहेगा। उस दिन आदम ने जो बोला आज तक एस्टाब्लिश है, इसलिए लड़का लोग लड़की ढूंढ के घूमते रहता है। आप लोगों को एक तो मिस्ट्रीज पता ही नहीं है। हम लोग जवान होते ही लड़क, लड़क, लड़का लोग लड़की क्यों ढूंढता है? लड़की ज्यादा है इसीलिए ढूंढता है। नहीं, आदम ने प्रोफेसी कर दिया था। आदम ने जो बोल दिया है वो आज तक लागू है। परमेश्वर ने जो बोल दिया वो आज तक लागू है। सेटल, आमीन। और परमेश्वर का दास, महान दास लोगों ने, हमने कहीं ऐसा परमेश्वर के साथ इंटरेक्ट करने का तरीका जो ना, आजकल का न्यू जनरेशन लोग पता नहीं एकदम क्या क्या मैंने साबित करना चाहता है, परमेश्वर को इसी तरह से जानता है कि नहीं जानता वो भी पता नहीं है। आह, हालेलुया। परमेश्वर भी उधर से what nonsense rubbish, क्या कर रहा है तू यार। और आप लंबा लंबा, कल भी आके वही बोला, परसों भी आके वही बोला, आज भी आके वही बोला, रिपीटली आप एक ही प्रार्थना को परमेश्वर बोलता हो शारा बंद करो, मैं बहरा नहीं हूं, मैं सुनता हूं, मैं चाहता हूं जो तुम मुख से बोल रहा है तुम्हारा बॉडी लैंग्वेज भी वही हो, बॉडी लैंग्वेज वही हो, बॉडी लैंग्वेज जो स्पिरिट कनेक्शन है, वर्ड से कनेक्ट नहीं है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? Amen, hallelujah. Geeta Sonar, God bless you. Sandeep Bhardwaj, God bless you. Sudeep, Sudeep, oh God bless you my dear. हम पढ़ने में थोड़ा मिस्टेक कर दिया, मेरा आंखों का problem. <laughs> Seema match Dorji, God bless you. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। Please listen very carefully. परमेश्वर ने आपको और मुझे वचन दिया, परमेश्वर ने आप और मुझे आत्मा दिया, परमेश्वर ने आप और मुझे आ, आ, अधिकार दिया है, क्योंकि हम लोग जब परमेश्वर का वचन को बोलेंगे वो होएगा।
वचन का डेमोन्स्ट्रेशन करके यीशु ने दिखाया। यीशु ने लाजरस को बोला जी उठ के निकल जाओ। वो, वो लोगों के सामने चिल्लाना पड़ा, क्यों? क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए। लेकिन परमेश्वर आत्मा का बात को पहले ही जानता था। तो आप जब परमेश्वर के साथ इंटरेक्ट करने जाते हैं, परमेश्वर के सामने जाते हैं, परमेश्वर के पास फेलोशिप करने के लिए जाते हैं, फिर से ध्यान से सुनिए, relationship is nothing without fellowship. Fellowship तो आपका फेलोशिप जो है, आपका परमेश्वर के साथ आप किस क्या से इंटरेक्ट करता है वो इंपॉर्टेंट है। मीनिंग आप शरीर को, शरीर को लेकर के आप परमेश्वर के पास जाएंगे तो आपको परमेश्वर दिखता ही नहीं है, क्योंकि परमेश्वर आत्मा है। आप शरीर की इच्छाओं को, शरीर की सोच विचार को, शरीर के इंपॉर्टेंस बात को लेकर के, और मतलब क्या बोलेगा, इंटेलिजेंट, डिलीजेंट, क्या बोलता है वो, इंटेलेक्चुअल बातों को लेकर के आप परमेश्वर के पास जाएंगे। आजकल, आजकल का ये, ये हमारा शरीर है और इसके अंदर का पानी आ, हमारा आत्मा है, ये ते-, द-, दस मिलीमीटर है, ये भर रहा है और आपका जीवन भर जाएगा। सुनने में बहुत अच्छा लगता है, ये, ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है। विदाउट प्रॉप, क्या बोलता है, डांस करने वाला लोग प्रॉप लेके यूज करता है तो ना, है ना। विदाउट प्रॉप आप यीशु को प्रचार करके देख, दिल जीत के देख। आप डॉक्टर का टाइटल को छोड़ के प्रचार करके आत्मा को जीत के देखिए। आप, आप, आप इवेंजलिस्ट, पास्टर, आप बड़ा बड़ा नाम, अपना धन संपत्ति को छोड़ के सिंपल मैसेज से आप, आप लोगों का दिल को जीत के देखिए। परमेश्वर का आत्मा को जीतने के लिए एक मैं डीप बता रहा हूं, आत्मा जीतने के लिए आपको प्रॉप यूज करना जरूरी नहीं, आत्मा को जीतने के लिए आपको इंटेलेक्चुअल होना जरूरी नहीं है। सिंपल, पौलुस क्या बोलता है, पौलुस क्या बोलता है, मैं क्या देखते चले, क्या बोलता है पौलुस, क्या बोलता है, देखती, देख ही लेते हैं। हाँ, सेकंड कोरिन्थियन चैप्टर नंबर कितना था, फर्स्ट कोरिन्थियन चैप्टर नंबर टू मेरा ख्याल, first Corinthian chapter number two, please. Hallelujah, ah आमेन। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आमेन लिखिए प्लीज, आमेन, आमेन। ऐसा ऐसा लाइक दीजिए, लाइक दीजिए, Facebook give me like if you you are getting this, please. Nice see here.
And I, brethren,
And I brethren,
when I came to you, did not come with
when I came to you, I did not come with the excellence words,
excellence of speech
uh, excellence of speech. मैं जब भाइयों, मैं आपके पास जब आता हूं या आया हूं, मैं एक्सीलेंस स्पीच को लेकर के नहीं आया हूं, मैं प्रॉप्स को लेकर के नहीं आया हूं, मैं किस, किस एग्जाम्पल देने के लिए नहीं आया हूं, मैं इस दुनिया का टैलेंट, टैलेंट बात, इतना अच्छी ज्ञान वाली बातों को लेकर के नहीं आया हूं। आगे बढ़िए,
or of wisdom, declaring to you the testimony of God.
ए आगे,
For I determined not to know anything among you, no, uh, not to know anything
I, I determine ना, I determine not nothing
No anything abo- uh, among you except Jesus Christ.
ए, यीशु मसीह का समाचार के अलावा मेरे पास और कुछ भी एक्सीलेंस नहीं है बोला है। यीशु मसीह जिया, यीशु मसीह मरा, यीशु मसीह जिया, यीशु मसीह मरा, यीशु मसीह उद्धार देने आया। गॉड लव्स यू। अगर आप स्पिरिट में चलेंगे, if you know you are a spirit and if you know the God is living inside of you, if you know that the Holyspirit, your, your, your body is the temple of Holyspirit, if you know the heavenly God lives in you, and God said, I will never leave you and never shake you, and I will be with you always. मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूंगा। आज भी मेरे साथ है, कल भी मेरे साथ था, हमेशा मेरे साथ रहेगा। लेकिन आज परमेश्वर के लोग परमेश्वर स्पिरिट से होके, परमेश्वर से होके मूव नहीं करता है। God in the flesh, God in the flesh, God in the flesh, flesh we are and God is in us. And God wants to move in this world, but you are not connected with God. Your, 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 your thoughts, your feelings, your emotion may be connected with God, but God moves by your, uh, uh, connecting in the spiritual realm, in the spirit. आपके पास शानदार प्रचार सुनता होगा, आप शानदार शानदार प्र-, प्रचार को सुनता होगा, लेकिन अगर आपका जीवन नहीं बदल रहा है, कोई फायदा नहीं है। आपको सिर्फ मोटिव कर रहा है। मोटिव नहीं चाहिए, ऐसा नहीं है, मैं इंपॉर्टेंट, बट मोटिव आपको उद्धार नहीं दे। सिंपल मैसेज हिंदी में पढ़ो तो वो बात, बात को कैसा लिखा है हिंदी में। पौलुस है ना, पौलुस को कौन लड़ सकता है, पौलुस को कौन ये, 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 ये इंटेलेक्चुअल में कौन उसको जीत सकता था? फारसीसों का फारसीस हूं मैं, इन लोगों का ये टीचर का टीचर हूं मैं। आए, तुम लोग मेरा कोई भी इंटेलेक्चुअल आदमी ना पौलुस के सामने खड़ा नहीं रह सकता था, इतना इंटेलेक्चुअल आदमी था। फिर भी वो अपना आप को जीरो करके आप सब टैलेंट, संसार की बातों को, ज्ञान को छोड़ के वो क्या बोल रहा है कि कुछ भी पता नहीं है और हम कुछ भी नहीं है, हम केवल यीशु का मैसेज को लेकर।
और हे भाइयों, जब मैं परमेश्वर का भेद सुनाता हुआ तुम्हारे पास आया तो वचन या ज्ञान की उत्तमता के साथ नहीं आया,
हे भाइयों, हम्म? ए, मैं शब्द, वर्ड्स और उत्तमता, एक्सीलेंसी के साथ नहीं आया। आगे,
क्योंकि मैंने यह ठान लिया था
क्योंकि मैंने ये ठान लिया कि मैं प्रॉप्स को यूज नहीं करूंगा, मैं, मैं संसार का ज्ञान को यूज नहीं करूंगा, मैं इतना जानता हूं उन चीजों को मैं यूज नहीं करूंगा।
कि तुम्हारे बीच यीशु मसीह वरन क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़ और किसी बात को न जानो।
मैंने डिसाइड किया है, मैंने निर्णय ले लिया है, मैंने निश्चय किया है कि तमाम ज्ञान बुद्धि को मैं लॉक करूँ और मैं क्या करूँ, यीशु मसीह को अनलॉक करूँ। आमीन। इसको छोड़ के और मेरे पास दूसरा कोई मैसेज नहीं है। हालेलुया। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो आपका फेलोशिप परमेश्वर के साथ किस तरह का है, आप कैसे प्रार्थना करते हैं? परमेश्वर के साथ प्रार्थना का मतलब सिंपल सिंपल होना चाहिए। पापा मैं आपके सामने आया हूँ, डेली आप कभी कभी हम अपने भाषा में प्रार्थना, अब्रो जोन डला bra, pray in tongues. Praying in tongues is very good, but अन्य भाषा में भी अगर आप प्रार्थना करता है, आप स्पिरिट से नहीं करता है, काम नहीं है। एंड अन्य भाषा it's not a prayer of spirit. आप है ना इस, ओ ब्राला शेखाला बारा काला दो राथेले बांझेले खोटो, वही प्रार्थना को मेरा बच्चा लोग उधर कैच कर रहा होगा। ओ बाराला शेखाला खोला ब्रोड, आपका ये पूरा काम कर रहा होता है। लेकिन बाइबल में क्या बोला है, जब आप अन्य भाषा में प्रार्थना करेगा, क्या बोला है, ये कोई भी ये, ये, ये यूजलेस है बोला है, ये जो यूजलेस हो जाएगा। आमीन। मीनिंग स्पिरिट से कनेक्ट होकर के जो बातें परमेश्वर को समझ में आता है। आपको मालूम है यीशु मसीह लाजरस को जिंदा करने के लिए जब जा रहा था तो सबसे पहले क्या बोला कि लाजरस मर चुका है। तो उस यीशु ने क्या बोला है, क्या बोला है? हाँ नहीं, वो सो रहा है बोला तो ना। और सेम एक तो घटना ऐसे एक तो बच्चा मर गया था ना, तो वहां भी सब चेला लोग नहीं गया, लेकिन दो तीन तो चेला को लेकर के यीशु मसीह गया। तो वहां में भी क्या बोला, अरे ये बेटी सो रहा है बोला तो ना। यीशु मसीह जिस जगह से आया ना वहां आदमी मोरा मोरी नहीं होता है, इसलिए वो उसको मर गया बोलने से आई मर गया, ये मर गया वाला जो इधर का भाषा है, यीशु को मर गया समझ में नहीं आता है, क्योंकि वहां सोते हैं मरते नहीं है। समझने के लिए कोशिश कीजिए यीशु कहाँ से आया था। तो वो जाके बोला, लोग ये सुनने के लिए बेताब था डॉक्टर के जैसा, I am sorry वो अब ना रहा। <laughs> लोग यही चाहता था कि यीशु आगे यही बोले कि सच में मरा हुआ है, क्योंकि यीशु बार बार बोलते आ रहा है कि वो सो रहा है, वो सो रहा है, वो सो रहा है। अंदर जाके आदमी लोग वहां पे रुक रहा था कि यीशु आएगा कब बोलेगा कि I am sorry वो सच में मरा हुआ है। नहीं, यीशु के यहाँ स्पिरिचुअल रोम में आदमी नहीं मरता है, आदमी सोता है। और सच ये है। आमीन, प्रेज the Lord, hallelujah.
I या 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 hallelujah hallelujah hallelujah. Fire fire fire. Please keep share, keep sharing this message, keep share, keep share. आप इस मैसेज को, इस, आ, इस वचन को शेयर करते रहिए और आप लोग काफी अच्छा कर रहे हैं। God bless you, God bless you everyone. Ruben Gole, से same Orang, God bless you, God bless you, God bless you. आपको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? यीशु जहां से आया वहां नहीं मरता है। तो यीशु ने क्या बोला है? वो सो रहा है। ये जो क्या है लोगों के लिए, देखना मैं बता रहा हूं, प्रार्थना को मैं बता रहा हूं। लोगों, जब हम लोग इस पृथ्वी में हैं, मोजेस को परमेश्वर ने क्या बोला है? जाओ लोगों को जाके पूछे, बोल देना, क्या बोलना बोला? I am who I am. जवाब दीजिए ना थोड़ा, क्या बोला है? I am who I am, मैं हूं जो मैं हूं सो हूं। आमीन। अब वो मैं हूं सो हूं कौन, कहां है वो? मेरा तो अल्सर है, मीनिंग परमेश्वर आपका साथ में अल्सर, अल्सर है। ये झूठ है। सच क्या है? आपका प्रार्थना क्या होना चाहिए परमेश्वर के सामने? प्रभु 2000 साल पहले मेरे सारे रोगों को नाश कर दिया और मैं तंदुरुस्त हूं। हालांकि आपका पेट में दर्द है, लेकिन आप जाके परमेश्वर के सामने जब बोलता है ना मैं चंगा हूं, स्वर्गदूत आपका लिए काम करने लग जाता। लोगों के लिए झूठ जो परमेश्वर के लिए सत्य है। आप जब जाके बोलता है ना I am a billionaire, meaning lakh करोड़पति हूं मैं, बैंक में एक रुपया भी नहीं है, करोड़पति बोलता है। लोगों के लिए झूठ है, लेकिन परमेश्वर जब आप बोलते हैं कि मैं लाख करोड़पति हूं, तब परमेश्वर बोलता है कि ये सच बोल रहा है और ये अपने आप को पहचान रहा है। हालेलुया। परमेश्वर ने आपको रोने के लिए और बीमार होने के लिए, आपको गरीब होने के लिए नहीं बुलाया। परमेश्वर ने आपको जिस स्थान के लिए बुलाया, आप उन बातों को बोलिए और आपका रिएक्शन भी वैसा हो। और परमेश्वर के सामने जब जाते हैं आनंद से जाइए और सच्चाई को लेके जाइए। इसीलिए बाइबल में लिखा हुआ है परमेश्वर उन आराधकों को ढूंढ रहा है जो आत्मा से और सत्य से, आत्मा से और सत्य से। हालेलुया। आप आत्मा में से प्रार्थना नहीं करता है और आप सत्य को बोलता ही नहीं है। बहुत लोग सत्य को बोलता है, आत्मा में नहीं है, लेकिन बहुत लोग आत्मा में है और सत्य को नहीं बोलता है। आत्मा में मैं होकर के ओ हालेलुया रेशा खाला ब्रोला मांडेले से खबराला दे, परमेश्वर मेरा बिजनेस खत्म हो रहा है, आ, कोई बात नहीं लेकिन हम सह लेगा। परमेश्वर मेरा तो इधर में बीमार हो गया है, कोई बात नहीं लेकिन हम सह लेगा। ए, आपका शरीर परमेश्वर का घर है। और दूसरा बात, आप परमेश्वर का बॉडी है और आप परमेश्वर का बॉडी बीमार नहीं होना चाहिए। That is, this is truth. Amen. तो आपका, आप जब परमेश्वर के नजदीक जाते हैं तो क्या वर्ड्स लेकर के जाते हैं, परमेश्वर को क्या बोलते हैं, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है रिलेशन, फेलोशिप में। फेलोशिप में Amen. तो John chapter number six verse number thirty six, sixty three, sorry, John chapter number six verse number sixty three को खोलिए कोई। Hallelujah, great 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 great, yes, amen, amen. Online, online जितना भी ऑनलाइन है सबको ब्लेस, बहुत ज़्यादा आशीषित हो। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। तो प्लीज पढ़िए।
It is the spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to are spirit and they
जो शब्द मैं बोल रहा हूं, जो वर्ड्स मैं बोल रहा हूं, वो आत्मा है
are life.
और वो जिंदा है। आप जो वचन बोल रहा है वो आत्मा नहीं है और वो जिंदा नहीं है, इसीलिए आपको मैनिफेस्टेशन नहीं दिखाई देता है। आप परमेश्वर, लेकिन वो एक वर्ड सिर्फ है। आ, देखिए ना, ए, ये, ये, ये वचन को मैं बोलता हूं यीशु मसीह के नाम से। परमेश्वर ने, यीशु मसीह ने आंधी को शांत हो जाओ बोलता है, और हम लोग जो by the blood of Jesus Christ, ओ परमेश्वर तेरा वचन में लिखा हुआ है, आ, ये वो वो, आपका प्रार्थना इतना लंबा चौड़ा होता है फिर भी वो आंधी नहीं रुकता है। क्यों? क्योंकि आ, आप उन, आप है ना आत्मा से नहीं बोलता है। लेकिन यीशु ने बोलता है तुम्हारा, तुम्हारा और मेरा बातों में ना जमीन और आसमान का फर्क है। परमेश्वर का वचन ये बोलना चाहता है। हिंदी में पढ़िए उस भाग को प्लीज, 63 को, 6 का 63।
आत्मा तो जीवनदायक है,
आत्मा तो जीवनदायक है, ए, फिर वो तो डायरेक्ट वो वाला बात हो गया। आगे पढ़िए। <laughs>
शरीर से कुछ लाभ नहीं। जो बातें मैंने तुमसे कही है वे आत्मा है और जीवन भी है।
हाँ, ये भी सही है, इतना गलती नहीं। फिर से एक बार आराम से।
आत्मा तो जीवनदायक है,
आत्मा तो जीवनदायक है, आत्मा तो जीवनदायक है, पर शरीर,
शरीर से कुछ लाभ नहीं।
शरीर से कुछ लाभ नहीं। मीनिंग आप जब चर्च में जाते हैं, परमेश्वर का प्रचार करते हैं, प्रार्थना करते जा, प्रार्थना करने के लिए जाते हैं, अगर आप शरीर में जाते हैं, शारीरिक भाषा को बोलता है, इंटेलेक्चुअल बातों को बोलेगा, वहां में थोड़ा देर आदमी तो खुश होगा, लेकिन वहां जिंदगी नहीं दिखाई देगा। लेकिन आप आत्मिक बातों को, आत्मा परमेश्वर का जिंदा वचन को बोलेगा तो वहां जरूर वो काम को होते हुए दिखाई देगा। Hallelujah. I feel I, I feel I stop. मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं रोक दूं और खत्म करूं, ब्लेसिंग्स का प्रार्थना कर दूं और चल जाऊं। आप इनकरेज नहीं कर रहे हमको कोई तो। Hallelujah, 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 glory to Jesus, glory to Jesus.
मैं जो बोलता हूं वो स्पिरिट है और वो क्या है बोला, जीवन देता है बोला ना। लेकिन तुम जो बोलता है वो स्पिरिट नहीं है और वो जीवन भी नहीं देता है, मीनिंग होता भी नहीं है। क्यों? क्योंकि आप, आपका फेलोशिप परमेश्वर कमजोर है, रिलेशन तगड़ा है। 25 इयर्स हो गया आपका क्रिश्चियन होता हो, 30 इयर्स हो गया आपका, 10 साल हो गया, 20 साल हो गया, और आप ये भी बोलता है कि हम तो यीशु को कभी छोड़ेगा नहीं। प्रॉब्लम ये नहीं है कि आप यीशु को छोड़ो भी मत कभी भी। प्रॉब्लम ये है कि आपका बीवी के साथ आपका इंटरेक्ट कैसा है, संगति कैसा है, आपका, आपका बीवी आपका संगति कैसा है। Hallelujah, praise the Lord. आपका, अ, परमेश्वर के साथ आपका फेलोशिप के, कितना कितना इंपॉर्टेंट है और कितना जरूरी है और कैसा है आपका फेलोशिप परमेश्वर के साथ। और जो आप बातें बोलते हैं, क्या आप वो स्पिरिट से बोलते हैं या आप शरीर से बोलते हैं? अगर आप शरीर से बोलते हैं तो वो जीवन नहीं देगा, वहां दिखाई नहीं देगा। लेकिन आप जब आत्मा से बोलता है, आत्मिक की बातों, परमेश्वर का वचन आत्मा है, जिंदा है, और उसको आप बोलेंगे तो आपको मैनिफेस्टेशन दिखाई देना चाहिए। और परमेश्वर ने हमको ये पृथ्वी जो है मनुष्यों को दिया है। ये पृथ्वी जो ना हम मनुष्यों का है, हम इंसानों का है। शैतान के पास भी अधिकार नहीं है। देखिए, परमेश्वर ने जब आदम को बनाया था, मट्टी से बनाया था ना, और उसके बाद परमेश्वर ने ईव को बनाया तो मट्टी से नहीं बनाया, आ-, आदम का हड्डी से बनाया। क्यों बोलो तो? क्योंकि जब आदम को परमेश्वर ने बनाया, बनाने के बाद में पृथ्वी आदम को दे चुका था, तो परमेश्वर ने उसको सुला के उसका जगह इतना लीगल परमेश्वर है कि उसने मट्टी लेकर के नहीं बनाया, क्योंकि मट्टी का अधिकारी कौन था? आदम था। आदम का अधिकारी जो कौन था? परमेश्वर था। इसलिए आदम से निकाल के बनाया। तो परमेश्वर भी, परमेश्वर भी जानता है और ये शैतान भी जानता है। लेकिन शैतान को इस पृथ्वी में काम करने के लिए पासपोर्ट वीजा कौन दिया? हम कौन दिया? हम लोग दिया है। हमारे जीवन में उसको आने के लिए पासपोर्ट वीजा कौन दिया? हम लोग दिया है। क्यों? क्योंकि हम शरीर की इच्छाओं को, इच्छाओं पे चलते हैं, शरीर की बातों पे मन लगाते हैं, शारीरिक इंटेलेक्चुअल बातों पर मन लग, शरीर के ज्ञानों पे हम लोग बात लगाते हैं। परमेश्वर का वचन के साथ संसारिक ज्ञान को मिक्स कर दिया है, जबकि आपका वचन आदमी का जीवन को परिवर्तन करना, आपका बोला वाला बात मैनिफेस्टेशन हो जाए। हमको यहाँ पे लोग आकर के पास्टर आप क्या प्रोफेसी, डीप प्रोफेसी करता है, आपको लगता है ताली बजाता है, आपको उन लोगों को लगता होगा कि हमको ये सुनने दिल है। हमको ये सुनने दिल नहीं है। I am really sorry. हम क्या सुनना चाहते हैं पता है? आज का वचन ने हमारे जीवन को बदल दिया, हमारा सोच को बदल दिया।
वाह पास्टर आप क्या दर्शन देखता है, ये सुनने दिल नहीं है। लेकिन पास्टर आपने जो बोला था, जो प्रोफेसी किया था, वो पूरा हुआ है और हम आज गवाही दे रहे हैं, ये सुनने दिल है। हालेलुया। सारा तारीफ मेरे यीशु का है, सारा आराधना स्तुति परमेश्वर योग्य का है, उसका है, उसी को दीजिए, उन्हीं को दीजिए। मैं एक पात्र हूं, मैं एक पृथ्वी से आपसे, आप लोगों के बीच में से निकला हुआ आदमी हूं। मैं भी स्ट्रगल कर रहा हूं, मैं भी, अ, मेहनत करता हूं, मैं भी प्रार्थना करता हूं, लेकिन फर्क ये है, मैंने अपना सत्रह साल का वॉकिंग में देखा है कि मैं बहुत सक्सेसफुल मिनिस्ट्री कर रहा हूँ परमेश्वर का अनुग्रह से। बहुत अच्छा परमेश्वर का काम हो रहा है मेरे इलाका में, जबकि मेरा असली मिनिस्ट्री तो शायद ही दस साल बारह साल हो रहा है। साल परमेश्वर के साथ मिनिस्ट्री में तो दस साल जैसा ही हो रहा है। तो परमेश्वर बहुत अच्छा काम कर रहा है। मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, जो लोग मेरे साथ हैं उन लोग मुझे अच्छी तरह से जानते हैं, और आप भी जानने के लिए कोशिश कीजिए कि परमेश्वर का वचन शक्तिशाली है। परमेश्वर का वचन बाइबल में लिखा है उस बारिश के समान है जो गिरता है और उप-, उपज को उपजाता है, बिना काम किए वो नहीं लौटता है बोला। लेकिन आप जो रहा है वो आप वर्ड्स को बोल रहा है। पुराना जमाना में जब कैरिस्मेटिक मूवमेंट आया था, जैसे पेंटिकॉस्ट के दिनों में पेंटिकॉस्ट, पेंटिकॉस्टल चर्च लोगों ने जैसे जन्म ले रहा था, उस समय में दर्शन, विजन, प्रोफेसी लोगों को, उन लोग किंग जेम्स वर्जन बहुत पढ़ता था। किंग जेम्स वर्जन उन लोग इन्फ्लुएंस होकर के बैठे, तो उन लोग बोल रहा, बोलता था मैंने उस समय में, Thou says the God, thou says the Lord, ah, thou says God, he will move again, he will do again, he will rush again, ऐसा ऐसा दाओ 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 बोलते रहता था। तो उन लोगों का प्रार्थना में लोग उस, उस लैंग्वेज को लाता था। हम लोग किंग जेम्स वर्जन से इन्फ्लुएंस नहीं है। क्या क्या वर्जन है आजकल, नया नया वर्जन, उससे इन्फ्लुएंस। तो आप और हम जो वचन को यहाँ से बोल रहा है, कोट कर रहा है, परमेश्वर के वचन में लिखा है, मूसे के द्वारा मूसा को परमेश्वर ने कहा था, उस वचन को मैं बोल रहा हूं। हमको नहीं लगता है कि मूसा ने ऐसे, मूसा ने उसी भाषा में बोला होगा, नहीं, वही लैंग्वेज में बोला होगा, नहीं, वो किसी और भाषा में बोला था। आपको ना परमेश्वर का वचन जो है बोलना नहीं है, परमेश्वर का वचन को अंदर का ताकत को बोलना है। आमीन। जब आप परमेश्वर के वचन को बोलते हैं ना, एक टू वर्ड्स को बोला जैसा ही है मीनिंग, क्या बोलेगा वो जिंदा नहीं है। क्यों? क्योंकि आप शरीर में हैं।
शरीर में अगर हम लोग परमेश्वर का वचन को बोलते हैं तो हमको कुछ भी नहीं दिखाई देगा, लेकिन हम आत्मा से परमेश्वर का वचन का उस महत्वपूर्ण को, उस गुण को, उस शक्ति को जान के जब हम लोग बोलेंगे तो परमेश्वर का वचन मैनिफेस्टेशन होता हुआ दिखाई देगा हमको। आमीन। Nothing is impossible. परमेश्वर ने हमको अधिकार दिया हुआ है, ये जमीन धरती दिया हुआ है। हमने बताया आपको हमारे पास अधिकार है, शैतान को पालने का अधिकार भी हमारे पास है, परमेश्वर को आने देना अधिकार भी हमारे पास है। हालेलुया। आप परमे-, आप परमेश्वर को, आप परमेश्वर को अपने अंदर से आपको काम करने देना है, परमेश्वर को आ, काम करने के लिए देना है, ये आपका, आपका चॉइस है। नहीं देना चाहते हैं वो आपका चॉइस है। आप परमेश्वर को लॉक करके आपका शारीरिक बातों को अनलॉक करके घूम रहा है, शरीर के बातों को अनलॉक कीजिए पौलुस के जैसे। फिर से हम लोग वहीं जाना चाहते हैं, फर्स्ट कोरिन्थियन चैप्टर नंबर कंप्लीट पढ़ेंगे, हिंदी में पढ़ दीजिए कोई। हालेलुया।
और हे भाइयों, जब मैं परमेश्वर का भेद सुनाता हुआ तुम्हारे पास आया तो वचन या ज्ञान की उत्तमता के साथ नहीं आया, क्योंकि मैंने यह ठान लिया था कि तुम्हारे बीच यीशु मसीह वरन क्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह को छोड़ और किसी बात को न जानूं।
हम्म। आ, प्रेज द लॉर्ड। आगे आगे।
और मैं निर्बलता और भय के साथ और बहुत थरथराता हुआ तुम्हारे साथ रहा।
मैं निर्बलता और थरथराता हुआ तुम्हारे साथ रहा। क्या है ये? वो बिलीवर्स लोग से डरता था क्या वो? ए, ध्यान से सुनिए इधर। क्या वो बिलीवर्स से डरता था या किसी और से डरता था ना? क्या क्यों थरथराता था वो? इधर ध्यान से सुनिए। मैं भी जब भी, जब भी चर्च में मैसेज बोलने के लिए आता हूं, मैं यहाँ ऑनलाइन आपके सामने मैसेज बोलने के लिए आता हूं, मैं वो डर और भय के साथ थरथराता हुआ आता हूं। क्यों? क्योंकि मेरा हमेशा घर से निकल के आने टाइम में हम प्रार्थना करता है, यहाँ तक हम अन्य भाषा में प्रार्थना करता है और हम मन से प्रार्थना करता है, परमेश्वर को बोलता है। हम डर डर के कांप कांप के आता है कि प्रभु कहीं पुलपिट में खड़ा होकर के हम आपके बारे में गलत इंट्रोड्यूस नहीं कर दूं। परमेश्वर का वचन को, परमेश्वर का प्यार को, परमेश्वर का शक्ति को सही बात सही बता सकूं, सही को बता सकूं, सत्य को बता सकूं, और सिर्फ परमेश्वर का वचन को बता, ये डर के ये आप लोगों के पास। और पौलुस भी सेम यही कर रहा है। आगे,
और मेरे वचन और मेरे प्रचार में ज्ञान की लुभाने वाली बातें नहीं,
ए, मेरे प्रचार में और मेरे बातों में ज्ञान की लुभाने वाली कोई बातें नहीं है।
मैं
बोला सिंपल, उसने अपने आप को पूरा अनलॉक कर दिया। वो क्या नहीं जानता था पौलुस? बारह चेला में से ना, बारह अपोस्टल में से, यीशु का बारह चेला, बारह चेला में से बाहर से आया हुआ एक, एक ही मात्र चेला है जिसको अप्रूव किया है, पौलुस है।
आमीन। यीशु के साथ में रहने वाला जो बारह एपोस्टल था, बाहर से आया एक एपोस्टल और उसने कहा, हम, मैं एपोस्टल मनुष्य के ताकत से नहीं लेकिन परमेश्वर से चुना गया हूं बोला। आमीन। इतना डेडली परमेश्वर का दास, ज्ञानी, पढ़ा लिखा ब्रिगेडियर था नहीं क्या वो? वो बोल रहा है कि मैं कोई संसार का ज्ञान और लुभाने वाली बातें लेके तुम्हारे पास नहीं आता, लेकिन हमने ये ठान लिया है कि हम यीशु को छोड़ के और कुछ प्रचार नहीं करते।
क्या है?
तो जब आप आत्मा में चलेंगे, आत्मा से स्पिरिट में आप आएगा, आपको परमेश्वर का वचन का शक्ति को दिखाई देने लगे। जब आप संसार का ज्ञान को मिक्स करके डालेगा, आप सिर्फ वहां पे मोटिव होता हुआ देखेगा, रिजल्ट को नहीं दिखाई देगा। पूरा आगे पढ़िए।
मेरे और मेरे वचन और मेरे प्रचार में ज्ञान की लुभाने वाली बातें नहीं, परंतु आत्मा और सामर्थ का प्रमाण था।
ए, परंतु आत्मा और आत्मा और सामर्थ्य का क्या था?
सामर्थ का प्रमाण था।
प्रमाण था। इंग्लिश में कैसे लिखा वही जगह को पढ़िए तो आत्मा और
But in demonstration of the Spirit and of power.
ए क्या demonstration
Demo, uh, demonstration of the Spirit
of the spirit, demonstration of the spirit and the power.
and of power.
ए परमेश्वर का स्पिरिट का डेमोन्स्ट्रेशन बोला है। आप आत्मा का डेमोन्स्ट्रेशन कैसे करके दिखाएगा? <laughs> आ, फिर पढ़िए
But in demonstration of the and my speech and my preaching were not with persuasive words of human wisdom,
पूरा पूरा sentence पढ़िए। ए ह्यूमन विजडम, मेरा प्रचार ह्यूमन विजडम से नहीं है बोल रहा है। आगे
but in demonstration of the Spirit and of power.
Demonstration of the spirit, आप, आप आत्मा को कैसे ए is talking about his word, the word of God. परमेश्वर का वचन, परमेश्वर, परमेश्वर का वचन आत्मा है, और जब हम लोग बोलता है वो होता है, वो डेमोन्स्ट्रेशन है आत्मा का। हालेलुया, हालेलुया। आगे,
इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञान पर नहीं,
इसीलिए कि परमेश्वर,
तुम्हारा विश्वास
इसीलिए कि तुम्हारा विश्वास, मैं आत्मा का डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाता हूं, मैं आत्मा और शक्ति को डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाता हूं। मीनिंग वचन को, परमेश्वर का वचन को, और, और, और मैं क्या बोलता हूं इसको, डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाता हूं। ये इसीलिए करता हूं कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ज्ञान पर नहीं, लोगों का विश्वास आज मनुष्यों के ज्ञान पे है। याद रखिए, शुरू में मैंने क्या कहा, परमेश्वर से ये लेने के लिए, वो पाने के लिए, परमेश्वर के नजदीक जाने के लिए दुनिया भर का नुस्खा है। आप ये बाइबल पढ़ो, ये पढ़ो, आप परमेश्वर के नजदीक जाएगा। आप ऐसे करके प्रार्थना, घुटना टेक के प्रार्थना करो, आंसू बहा बहा के प्रार्थना करो तो परमेश्वर सुनेगा। आप हंस हंस के प्रार्थना करो तब परमेश्वर सुनेगा। आप पहाड़ों में जाओ तब परमेश्वर सुनेगा। आप ये करो तब परमेश्वर सुनेगा। आप वो करो तो परमेश्वर सुनेगा। जबकि बाइबल में लिखा हुआ है आपको कहीं नहीं जाना है, प्रभु आपके पास है और आपको आत्मा में होके चलना है। हालेलुया। Christians are Christians and people are people. Don't try to be a very wise man. बहुत ही चालाक बनने के लिए कोई, लेकिन परमेश्वर के वचन में, प्रभु का प्यार में, प्रभु का सुसमाचार में एक्सीलेंस बनने। हालेलुया। हम यहां से वहां से ये ज्ञान वो ज्ञान, लोगों का विश्वास आज मनुष्यों के ज्ञान पे है। हाँ, ये करने से ठीक होगा होगा, चलो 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 ये करेंगे। वो पास्टर ने ऐसा बोल रहा है, चलो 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 ये करेंगे। जो पास्टर, जो परमेश्वर का दास आपको नुस्खा दे रहा है, ये करने से ठीक होगा, वो करने से ठीक होगा, गलत गाइड कर रहा है। लेकिन आज मैं परमेश्वर का आत्मा से बोलना चाहता हूं, प्रभु ने आपको कभी नहीं छोड़ने का वादा किया है, वो हमेशा आपके साथ है। आपका फास्टिंग बेकार है विश्वास के बिना, आपका प्रार्थना बेकार है विश्वास के बिना। कभी-कभी परमेश्वर बोलता भी नहीं है और परमेश्वर सुन लेता है। कभी-कभी आपको परमेश्वर को बोलने का जरूरत नहीं है, परमेश्वर सुन लेता है। कहाँ था वो? Isaiah chapter number 65 verse number 24 को कोई पढ़िए तो। Isaiah chapter number 65 verse number 20।
It shall come to pass that before they call, I will answer.
ए, हिंदी में पढ़िए तो वो जगह को।
उनके पुकारने से पहले ही मैं उनको उत्तर दूंगा।
ए, मतलब परमेश्वर को आप बोलने से पहले, मुख से शब्द निकालने से पहले ही परमेश्वर आंसर देने का वादा करता है। क्या, क्या, कब? जब आप स्पिरिट से मूव होता है, जब आप आत्मा में प्रार्थना करता है, जब आप आत्मा में ही आप परमेश्वर के लिए डिजायर हो जाता है, परमेश्वर को मुंह से नहीं बोल के भी वो सुन लेता है। आगे
और उनके मांगने, मांगते ही मैं उनकी सुन लूंगा।
अरे मांगते ही मैं उनके सुन, सुन लूंगा। अब हम लोग है ना, जो मैं जो बोल रहा हूं ना, ए, वो पहले वर्ड्स नहीं है, वो पहले अंदर है। तो आजकल क्या हो रहा है कि क्रिश्चियन लोगों के जीवन में वर्ड्स तो है मुंह में, लेकिन वो अंदर नहीं है। अंदर होना चाहिए। परमेश्वर पहले ही सुन लेता है। जैसे हमको अंदर भूख लगा है तो मेरा बॉडी लैंग्वेज क्या होता है एकदम, आमीन। जैसे ये आदमी मूड ऑफ है, कहां से पहचान में आ जाता है? फेस, फेस एक्सप्रेशन, आपका बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाता है कि आपका अंदर क्या चल रहा है। आपका वर्डिंग से पता चल जाना चाहिए आपका, आपका अंदर प्रार्थना क्या चल रहा है। लेकिन आजकल आदमी लोगों का प्रार्थना मुंह में वचन तो ऐसा है लेकिन अंदर नहीं है, बाहर में भूख नहीं है, लेकिन फिर भी लोग खाने के लिए जाते हैं, उससे उन लोगों को मजा नहीं आता है। लेकिन जब आपको भूख है ना, खाना आपको ना कुछ भी अच्छा लगता है। एक दिन हम पहाड़ों में प्रचार करने के लिए गया था, चलते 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 इतना जोर से भूख लगा था, तो हम माने अंधेरा था उधर, लाइट वाइट था ही नहीं, अंधेरा में खाना दिया, हम खाया। बम्बू शूट का जो सूप था उधर में, झोल था, मीट बनाया था, तो हम काफी दो तीन पीस को चबाया। माने खाते खाते वहां में हमको एक ऐसा चीज भी मिला जो हम छोड़ने दिल नहीं है, मतलब चबा रहा चबा रहा चबा रहा। बाद में हमने क्या चीज है बोल करके खत्म भी नहीं होता वो, जो उसका रस खत्म ही नहीं होता, हम निकाल के पॉकेट में डाल के रख दिया। हम सुबह जब हुआ हम निकाल के देखा तो पोस्ता का टुकड़ा था वो यार। आप खा रहा है कभी कभी, लेकिन टेस्ट लगा बोल करके जो तो खा रहा है और पोस्ता चबा रहा है। मैं बोलना चाहता हूं आप लोगों को कि सही खाइए, और मीनिंग आप खाइए, खाने से पहले आपको अंदर भूख होना चाहिए। बहुत लोग खाते हैं लेकिन भूख से नहीं, शौक से। लेकिन भूख है ना, सही चीज मतलब अच्छा लगता है, मतलब भूख होगा तो आप खाएगा, अच्छा लगेगा। आमीन। तो परमेश्वर के लोगों, आप जब वर्ड्स को बोलता है यीशु के नाम से भूत निकल के चले जाओ, वो यीशु के लहू से मैं बांधता हूं, यीशु के अनुग्रह से मैं बांधता हूं। आप दुनिया भर का क्या क्या है सब लेके बांधे हैं, फिर भी वो शैतान आजाद घूम रहा होता है। क्यों मालूम है? आपका वर्ड सुबह पे सिर्फ वो वचन है, अंदर नहीं है। जब स्पिरिट में आप कनेक्शन होगा, सिंपल भाषा में आराम से ओए बोलने से भी भाग जाएगा। आप आज ही शैतान देखो गायब उधर।
परमेश्वर आपका बोलने से पहले रिजल्ट देने वाला है, परमेश्वर आपका बोलने से पहले जानने वाला है। तो वो बोलने से पहले कहाँ, कहाँ पे है? अब आपका मुख से बोलने से पहले परमेश्वर आपको जानता है, बोला था ना, तो पहले कहाँ जानता है? क्या मैं नहीं समझा मैंने। आपको, आप, आपको, आपको एक, एक मर्सिडीज बेंज चाहिए, आपने मुख से बोला परमेश्वर मुझे मर्सिडीज बेंज चाहिए, तब परमेश्वर ने ओह अभी पता चला है। नहीं, आप मुख से बोलने से भी पहले पता चला है। क्यों? कहाँ, कहाँ है वो? स्पिरिट में। तो परमेश्वर को स्पिरिट का भाषा समझ में आता है। आमेन, आमेन, हालेलुया। क्योंकि वो स्पिरिट है, वो सत्य है, और सत्य आत्मा और सत्य बोला, आत्मा और सत्य है। लोगों के पास में इसका भरपूर गलत इंटरप्रिटेशन है। आत्मा से आराधना करेंगे, आइए हालेलुया, और वर्शिप लीडर ने बोल देना है आइए हम आत्मा से परमेश्वर के लिए आराधना करें, हालेलुया। आवाज को कपाना आत्मा नहीं है दे, और स्लो सॉन्ग गाना उसको और स्लो बना देना, हाँ ये आत्मा नहीं है। आप वो गाना को गा रहे आत्मा में है कि नहीं? और सत्य से क्या है, जब आप बीमार हैं आप बोलना है कि यीशु ने 2000 साल पहले को आके मेरे सारे रोगों को चंगा कर दिया है, ये सत्य है। मैं धनी हूं जबकि आपके पास कुछ भी नहीं है, ये सत्य है, क्योंकि आपको यही बनाया परमेश्वर। मैं अच्छा हूं, मैं एक अच्छा पेड़ हूं, मैं अच्छा फल ला रहा हूं, मैं अच्छा काम कर रहा हूं, मैं दयालु हूं, मैं अनुग्रहकारी हूं, मैं सुसमाचार सुनाने वाला व्यक्ति हूं, ये सच है। मैं देने वाला व्यक्ति हूं। प्रभु हालेलुया, क्या क्या देना चाहता हूं लेकिन कुछ भी नहीं है। ये सत्य नहीं है, झूठ है ये। जब भी आप प्रार्थना करने जाते हैं आत्मा से और सत्य से प्रार्थना, जब भी आप आराधना करने जाते हैं सत्य से और, और बहुत लोग बोलते हैं आराधना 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 आराधना, परमेश्वर का प्रेजेंस आएगा। आ? आदम का, आदम ने आराधना किया था गिटार बजा के जब परमेश्वर का प्रेजेंस आया? नहीं। <laughs> पाप करने टाइम में आदम ने जब पाप कर दिया परमेश्वर आ गया। आराधना कर, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आराधना नहीं करना, हम लोग भी करते हैं। आराधना एक सोर्स नहीं है जो परमेश्वर प्रेजेंस को लाता है। परमेश्वर का प्रेजेंस है ना, विश्वास।
Hallelujah, praise the Lord, glory to Jesus. हम लोग <laughs> आगे क्या लिखा,
भेड़िया और मेमना एक संग चरा करेंगे और सिंह बैल की नाई भूसा खाएगा और सर्प का आहार मिट्टी ही रहेगा।
बस हो जाएगा करने से को लेके हम डीप मैसेज। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपका वर्डिंग्स आपका स्पिरिट के साथ मेल खाना चाहिए। पहले आत्मा में डिजायर होना चाहिए, आत्मा में चाहत होना चाहिए। फिर आप परमेश्वर का वचन को जब बोलते हैं, आप आत्मा में चलना चाहिए। दिन भर आप शरीर में जीते हैं, शाम को आके आप परमेश्वर को माफ भी नहीं, प्रार्थना भी नहीं, परमेश्वर के प्रति आपका जील ही नहीं है, और आप प्रार्थना कर रहा है, परमेश्वर का वचन को बोल रहा है, मैनिफेस्टेशन को नहीं दिखाई दे रहा है, मीनिंग वो, वो जिंदा होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। ए मुर्दा जिंदा हो जाओ, ए मुर्दा जिंदा हो जाओ, नहीं दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि आप आदमी को मरा हुआ देखता है, लेकिन स्पिरिचुअल रोम में आदमी मरता नहीं है, आदमी सोता है। हालेलुया। जब आप विश्वास से जिंदा उसको सोया हुआ देखेगा तो सोया हुआ को जगाने के लिए अच्छा होगा ना। मर गया वाला को देखेगा, जब आप ला मर गया मर गया, चलो जाके प्रार्थना करके देखेंगे तो मरा हुआ आदमी को। आमीन। जब आप बीमारी को, वाह क्या बीमारी लगी, परमेश्वर बीमार नहीं है और वो आपके साथ है और आपके पास है और आपका अंदर है और आपका शरीर परमेश्वर का कैरेक्टर, परमेश्वर का नेचर से भरा हुआ है और आपका ज्ञान, बुद्धि, आत्मा पूरा पवित्र आत्मा से भरा हुआ है और परमेश्वर पवित्र आत्मा बीमार नहीं है, वो घुटने में दर्द नहीं है, कमर में दर्द नहीं है यीशु मसीह के नाम से। पता नहीं दो, दो दिन से मैं कमर में, मेरा कमर में बहुत दर्द को सह रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है आज अभी इस वक्त मेरे कमर में कोई दर्द नहीं है, यहाँ आने से पहले कोई दर्द नहीं है, दर्द नहीं। अभी हमको फिर से एक झटका लगा। मैं बोलना चाहता हूँ किसके कमर में दर्द है जिसके लिए मैं अभी प्रार्थना करूँ। तो गॉड टॉक्स लाइक दिस. परमेश्वर हमको कभी-कभी उस दर्द को देता है ताकि हम महसूस करें और आपके लिए हम प्रोफेटिकली बोल रहे हैं। जिसका कमर में दर्द है, यूट्यूब और फेसबुक पेज में हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। कमर में जिसका दर्द है, चोट है, I, I, I can feel your pain strongly. Hallelujah. देखिए, आत्मा और आपका वर्ड्स मिलना चाहिए प्रिय, मिलना चाहिए। प्रार्थना का मतलब काटा नहीं है। परमेश्वर के पास नम्रता से जाइए, आपको शून्य करके जाइए। आपको याद है दो टू आदमी प्रार्थना कर रहा था, यीशु ने आ, दो आद, एक आदमी ने बोला हालेलुया शखला बाराटे, मैं धन, मैं टाइट्स देने वाला व्यक्ति हूँ, हालेलुया, मैं चर्च जाने वाला व्यक्ति हूँ, हालेलुया, ओ मैं वो सब काम कर रहा हूँ जो बोला है, हालेलुया बोला है। और एक ठू ने क्या बोला है, पिता, मेरे स्वर्ग के पिता, मैं आंख उठा के भी ऊपर नहीं देख सकता हूँ। कौन परमेश्वर को आंख उठा के देख सकती? हिम्मत है किसी का? अभी का जनरेशन, मैं आंख उठा के भी आपको देख नहीं सकता हूं। अपना आप को शून्य किया, अपना ज्ञान को अनलॉक किया, सॉरी लॉक किया, अपना बुद्धि को लॉक किया, अपना हुनर को लॉक किया और आपको छोटा बनाया, परमेश्वर के नजदीक लेके गया। प्रेयर मन, प्रार्थना, घुटना, घुटना मैं सिर्फ परमेश्वर के सामने टेकता हूं। मैं घुटना सिर्फ परमेश्वर के सामने टेकता हूं और किसी के सामने। हालेलुया। प्रार्थना नम्रता को दर्शाता। जब आप परमेश्वर के पास जाते हैं, कौन सा वाला सोच और कौन सा वाला विचार और क्या लेके जाते हैं? मैं जब परमेश्वर के पास जाता हूं, मैं जाता हूं कि परमेश्वर मुझ-, मेरी आंखों को खोले कि मैं उन चीजों को देख सकूं कि परमेश्वर को क्या खुशी, क्या चीज अच्छा लगता है। मैं परमेश्वर से वो ज्ञान मांगता हूं, परमेश्वर मुझे ज्ञान दे ताकि मैं देख सकूं कि तुमको क्या पसंद है और क्या पसंद नहीं है। परमेश्वर से मैं प्रार्थना करता हूं कि प्रभु मुझसे बातें करो ताकि मैं तेरे लोगों को बातें करूं। तू मेरे जीवन अगुवाई नहीं करेगा, तू मुझे नहीं दिखाएगा, तू मुझसे बातें नहीं करेगा, मैं कैसे लोगों को समझाऊंगा, सिखाऊंगा और बताऊंगा कि तू परमेश्वर है। हालेलुया। अगर तू अपना हाथ को बड़ा मिरेकल साइंस वंडर्स नहीं करेगा तो कैसे करके मैं, मैं कर सकता हूँ? मैं कुछ भी नहीं प्रभु। हालेलुया। प्रभु मैं, मैं, मैं सुनना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे साथ बैठना चाहता हूँ, मैं तुझे जानना चाहता हूँ, मैं तेरा प्रेमी हूँ। मैं ऐसे जाता हूँ। आप कैसे जाते हैं? क्या मोटिव लेके जाते हैं, क्या सोच लेके जाते हैं? That is very important. So God bless you everyone. I hope you understand. So please share this message to somebody and keep sharing. Okay, YouTube में कोई prayer request है please, हम प्रार्थना करेगा। Okay, रमेश पासवान का बैक में पेन है अभी जो बोल रहा था, और उसका मिसेस का, अ, बैक में पेन है। मैं चाहता हूं आप लोग दोनों अपना हाथ को, अपना हाथ को बैक रखिए, बैक में रखिए, ऐसे करके हाथ रखिए। मैं प्रार्थना करूंगा यीशु नासरत मसीह के नाम से वो दर्द, बैक पेन पीठ कमर में जो दर्द है यीशु के नाम से निकल के चले जाए, मैं आज्ञा देता हूं, और पूरी तरह से डिलीवर हो जाए यीशु के नाम से। छुटकारा देता हूं, चंगाई बोल देता हूं पूरी तरह से यीशु मसीह के नाम से। इट्स डन, ये हो चुका है यीशु मसीह के नाम में, ये हो चुका है। आमीन। तो एक शुरू में एक प्रार्थना रिक्वेस्ट आया था आ, गीता नालम, गीता नालम के लिए, तो आ, उसका सक्सेस के लिए क्या चीज था? एम, ओके, एम्स का सक्सेस के लिए। Okay, let's pray, let's pray. आप, आप, आ, गीता नालम अगर आप मेरे साथ ऑन, ऑनलाइन में है तो आ, बहुत अच्छा था, अगर नहीं है तो भी आपका हस्बैंड को मैं देख रहा हूँ अभी भी, आ, तालमहार नीलम ब्रदर डॉक्टर तालमहार नीलम हमारे साथ है। आप अपने हाथ को बढ़ाइए यीशु के सामर्थ्य नाम में, जो एम्स का सक्सेस के लिए मैं धन्यवाद करता हूं पिता परमेश्वर, अपने दास को, अपने बेटे को, अपने, अपना, अपना बेटी को प्रभु, उस जिस चीज के लिए वो मेहनत कर रहा है, तेरे बाइबल वचन में लिखा है, मैं उसको बोल रहा हूं और वो मैनिफेस्टेशन हो उनके जीवन में, जहां पे लिखा हुआ है कि तू मेहनत कर और मैं तुझे तेरे हाथ के काम में आशीष करूंगा। यीशु के नाम से वो सक्सेस उसके जीवन में उसके कदमों को चूमे, मैं आगे देता हूं। And it's done in Jesus name. Amen, amen. Be fruitful and be multiply brother in the in every area. God bless you, God bless you, God bless you. Uh, कोई और है जिसको मैं प्रार्थना करूं? देवी पुन सुब्बा, गॉड ब्लेस यू। कौन है ये देवी पुन? अगर आप लोग नया हैं तो प्लीज हमारा यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम लोग आ, आ, बहुत लोगों के बीच पहुंचना चाहते हैं, प्रभु का सेवकाई करना चाहता है। और आ, आप लोग लाइक कर दीजिए और शेयर प्लीज ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हम लोग हजारों लोगों के बीच पहुंच के प्रभु का सेवकाई को कर सके। किसी व्यक्ति ने कहा है आप, आपका ऑनलाइन, आ, मैंने उसको अनुरोध किया था फ़ोन करके, आप हमारे साथ ऑनलाइन जुड़ जाइए, तो उसने कहा था आपका व्यूअर्स बहुत कम है, आपका सब्सक्राइबर बहुत कम है, आ, इसीलिए उसने हमको डिस्करेज कर दिया था। वो भी बहुत बड़ा परमेश्वर का दास ने ऐसा बोला है। हम भी बहुत, हम उसका बोलने से हमको कोई मायने नहीं रखता है, लेकिन अगर आप सब्सक्राइब और व्यू आदमी को देख करके परमेश्वर का वचन को सुन रहे हैं तो आप गलत ट्रैक में हैं। हम लोगों के शुरुआत जो है सबका छोटा है और आज हमारा भी शुरुआत छोटा हो रहा होगा, लेकिन मैं सच में इंसान का बनाया हुआ, इंसान ने भेजा हुआ दास नहीं हूँ, मुझे परमेश्वर ने भेजा, परमेश्वर ने मुझे चुना हुआ है। तो आपका छुटकारे के लिए, आपका ब्लेसिंग्स के लिए परमेश्वर ने मुझे ये सब करवा रहा है। So thank you so much, आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। God bless you, God bless you, God bless you. और कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है तो हम लोग करेंगे।
Okay, she is with us बोला है। Uh, sister Geeta, Geeta Har Neelam, Geeta Har Neelam, God bless you. And, uh, uh, परमेश्वर में हार्ड वर्क कीजिए, प्रार्थना कीजिए, बाइबल को पढ़िए, and what pleases God do it. जो परमेश्वर को अच्छा लगता है वो कीजिए, जो लोगों को अच्छा लगता है वो नहीं। मनुष्यों के ऊपर भरोसा मत कीजिए, परमेश्वर के ऊपर भरोसा कीजिए। और आपका लाइफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है परमेश्वर के निगाह में। अगर आप आत्मा से मूव होगा, दिल से मूव होगा, मीनिंग आप पूरा, आ, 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 पूरा स्पिरिचुअल से मूव होगा, तो परमेश्वर के लिए आपका छोटा-छोटा काम करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप सक्सेस होता हुआ आप खुद को देखेंगे। और ब्रदर डॉक्टर तालाम हार नीलाम हमारे साथ काफ़ी सालों से, दो साल हो गया ऑलमोस्ट हमारे साथ जुड़ा हुआ है। एंड, um, आपसे, uh, क्या हम लोग आपको फ़ायदा पहुंचा रहा है, कितना लोग हैं जो फेसबुक में, यूट्यूब में आप लोगों को क्या फ़ायदा पहुंच रहा है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके, आ, कमेंट कीजिए ताकि हम गवाही को बांट सके और सुन के परमेश्वर को धन्यवाद कर सके। So God bless you everyone. तो ये समय इवनिंग ऑफरिंग का है। आप लोगों को मैंने फिर से बार बार हाँ बताते रहने के लिए जरूरत भी नहीं है, लेकिन आप लोग जान चुका है कि सेक्रीफाइस हमारे, हमें कुछ बंधनों से छुड़ा देता है, हमको जंजीरों से छुड़ा देता है। सेक्रीफाइस एंजल्स को काम करने में मजबूर कर देता है आपका सेक्रीफाइस, क्योंकि सेक्रीफाइस जो है, देखिए, आ, पर आदम ने पाप किया, परमेश्वर से बिछड़ गया, लेकिन उसका बेटा आ, आ, ये क्या था, केन और आबेल, दोनों ऑफरिंग के लिए झगड़ा लगा है। तो उनको कैसे पता चला कि परमेश्वर को वर्शिप दे के करना चाहिए? हालेलुया। तो सेक्रीफाइस जो है हमको परमेश्वर का नजदीक ले जाता है, हमारे जीवन से हमको क्या करता है, हमको इस यहाँ के बंधनों से छुड़ा देता है। सेक्रीफाइस हमको शैतान के अंधकार के ताकतों का योजनाओं से हमको मुक्त कर देता है। सेक्रीफाइस हमको, हमको एक्सीडेंट दुर्घटना से कभी-कभी बचा देता है। ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है। When you do sacrifice, you don't understand and you don't know, uh, what is happening in the realm of the spirit. So I'm telling you, when you give something to God and, uh, to the ministry or to the Jesus Christ in the name sake or name Jesus Christ, uh, you will, uh, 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 क्या बोलेगा? You destroy the enemy's planning and purpose. So it's, it's in your hand. It's in your hand. So please go to our Google Pay number and send your evening offering, and God bless you more than abundant. So I'm going to pray for you everyone. मैं आप लोग सबके लिए प्रार्थना करना चाहूँगा। प्रभु आप लोगों को बहुत आशीष करे। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आ, आ, फेसबुक पेज और यूट्यूब में जितना भी लोग हैं, लोग, आ, चर्च को ये, ये साउंड सिस्टम, हम लोगों का ये वीडियो क्लियर क्लियरिफिकेशन, हम लोग बहुत कुछ विश्वास कर रहे हैं और प्रार्थना भी कर रहे हैं। मैं आप लोगों को ये नहीं बोलना चाहता हूँ कि आप लोग हम लोगों के लिए प्रार्थना कीजिए। मैं आप लोगों को ये बोलना चाहता हूँ कि अगर कोई आ, कैमरा के लिए, साउंड सिस्टम के लिए अपग्रेड करने के लिए हम लोग छोटा सा गांव में आसाम में प्रभु का सेवकाई कर रहे हैं। कोई अगर देना चाहता है तो आप कमेंट सेक्शन में जा कर के मैं इतना दे रहा हूँ इस चीज़ के लिए, आप कुछ भी चीज़ के लिए आप देना चाहते हैं, सिंपल आप एक दो स्टेप जाइए, गूगल पे नंबर में जाइए, आप सेंड कीजिए और हमको मैसेज कर दीजिए कि इस चीज़ के लिए है, तो हम लोग आ, आ, उस चीज़ के लिए यूज़ करेंगे। So thank you so much. मैं जानता हूँ कि आप, आप गरीब नहीं हैं, मैं जानता हूँ कि आप कमज़ोर नहीं हैं, मैं जानता हूँ कि आप आ, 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 विश्वास में बहुत ही तगड़े हैं। परमेश्वर आपको बहुत आशीष कर रहा है। सो सब लोग एक बार आंखें बंद कीजिए, मैं आप लोगों के लिए प्रार्थना करूंगा। सर्वशक्तिमान प्यारे पिता परमेश्वर, यीशु मसीह नासरत हमारे प्रभु के नाम से प्रभु, जो लोग इस वक्त सुन रहा है और जितने भी लोग ऑनलाइन में है प्रभु, उनको उन, उनको प्रभु मैं तेरे हाथों में सौंपता हूँ प्रभु। उनका, उनका काम सक्सेस हो चुका है, मैं विश्वास करता हूँ। उनके विश्वास में मैं सहमति होता हूँ प्रभु। और प्रभु मैं धन्यवाद करता हूँ, जितने भी बीमारी, जो भी प्रकार का बीमारी है, यीशु के नाम से चंगा हो जाए इस वक्त। और मैं देख रहा हूँ कि बीमारी की आत्माएं, अंधकार की ताकतें आपको छोड़ के जा रहा है। मैं हंड्रेड परसेंट आत्मा में देख रहा हूँ कि आपका बीमारी, आपका परेशानी आपको छोड़ करके जा रहा है यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि आप, आपने आत्मा का बात को समझ चुका है और आपके अंदर में जो चल रहा है प्रभु सुन चुका है। तो प्रभु आपको आशीष करे, अब्राहम का आशीष आपके जीवन में आए, हर एक प्रकार के एक्सीडेंट, दुर्घटना और बीमारी से सुरक्षा रखेगा आपको परमेश्वर अपने दूतों को भेज करके। और जो एंजल्स आपको ठहराया हुआ था वो एंजल्स आपके पास वापस आ रहा है। स्पिरिचुअल रूम में मैं देख रहा हूं जो एंजल्स को परमेश्वर ने आपके लिए दिया था, आप, आप आपके लिए दिया था, वो एंजल्स आपके लिए वापस काम कर रहा है। वाई? Because आपका विश्वास स्ट्रांग हो रहा है। मैं फिर से बोल रहा हूं कि आपका प्रार्थना नहीं है, ले, परमेश्वर आपके प्रार्थनाओं को नहीं सुनता है, लेकिन परमेश्वर आपके विश्वास को देखता है और आंसर करता है। परमेश्वर में आपका विश्वास और जड़ पकड़ते जाए, परमेश्वर का प्रेम जड़ पकड़ते जाए, और आपका विश्वास, आपका विश्वास और विश्वास, अनुग्रह से और अनुग्रह, और, और, और चंगाई से और चंगाई, और, और, और उन्नति से और उन्नति की तरफ जाए। यीशु मसीह के नाम से मैं ये ब्लेसिंग्स बोलता हूँ। और प्रभु मैं, मैं जो बोलता हूँ वो आत्मा है और वो, वो जीवन है जो देखा, देखने के लिए मिलेगा <clears throat> यीशु के सामर्थ्य नाम में। धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। Okay, thank you so much everyone. God bless you, God bless you. So shalom, shalom in your home, shalom in your town, shalom in your city, shalom in your heart, shalom in your mind, and shalom in your family, and shalom in you. So God bless you. हम लोग अगले हफ्ता फिर से मुलाकात करेंगे इसी चैनल में और इसी जगह में और इसी समय में। सो अगले हफ्ता आप लोग बीमारी को लेकर के और आ, आ, और कोई भी प्रकार का परेशानी परेशानी टूटे हुए लोग क्यों ना हो, लाइए उनको भी साथ में आप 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 ये मैसेज को शेयर कीजिए और लेके आप लोग ज्वाइन ग्रुप करके देख सकते हैं। मैं मैं हंड्रेड परसेंट आपको बोल रहा हूँ कि परमेश्वर श्योरली ब्लेसिंग्स करेगा और उसको चंगाई करेगा। तो परमेश्वर का छुटकारा का दिन है, आप छुटकारा पाते रहिए। तो bye bye for now and thank you so much for your offering everybody. God bless you. Bye bye, bye bye, see you.